आज हमारी महिलाओं का हम दमखम देख रहे हैं देश के लिए, लेकिन दूसरी तरफ कुछ चिंता की बातें भी आती हैं। और मैं आज लाल किले से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूं। एक समाज के नाते हमें गंभीरता से सोचना होगा कि हमारी माताओं, बहनों, बेटियों के प्रति जो, जो अत्याचार हो रहे हैं उसके प्रति देश का आक्रोश है, जन सामान्य का आक्रोश है। इस आक्रोश को मैं महसूस कर रहा हूं। इसको देश को, समाज को, हमारी राज्य सरकारों को गंभीरता से लेना होगा। महिलाओं के विरुद्ध अपराधों की जल्द से जल्द जांच हो, राक्षसी कृत्य करने वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो, वो समाज में विश्वास पैदा करने के लिए जरूरी है। मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलात्कार की या महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं तो उसकी बहुत चर्चा होती है, बहुत प्रचार होता है, मीडिया में छाया रहता है। लेकिन जब ऐसे राक्षसी मनोवृत्ति व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है, कोने में कहीं पड़ा रहता है। अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्चा हो, ताकि ऐसा पाप करने वालों को भी डर पैदा हो कि ये पाप करने की हालत ये होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है।
राकेश शुक्ल जी, महिला अत्याचार को लेकर जिस तरीके का आक्रोश देश में, ये वो आश्वासन है जो देश चाहता था लाल किले की प्राचीर से, देश के प्रधानमंत्री से।
निश्चित तौर पे मुझे लगता है प्रधानमंत्री ने एक अभिभावक के रूप में एक संदेश दिया है भारतीय नारियों को कि उनके सम्मान की सुरक्षा हमारी प्राथमिकता है। एनसीआरबी की जो रिपोर्ट है पिछले साल की, वो बता रही कि साढ़े चार लाख महिलाएं अत्याचार की शिकार होती हैं हर साल, और इसमें हर घंटे इक्यावन महिलाओं के साथ अपराध होता है। ऐसे में प्रधानमंत्री का इस दिशा में चिंता जाहिर करना, खासकर अभी जो तीन घटनाएं बहुत चर्चा में हैं, उत्तर प्रदेश की दो घटनाएं अयोध्या और कन्नौज, और तीसरी बंगाल की, ये तीनों घटनाओं ने भारत को एक बार फिर से हिला दिया है। जैसे कि निर्भया वाला हुआ था, हाथरस वाला हुआ था, कठुआ वाला हुआ था। ये घटनाएं जो भारत में मनोवृत्ति बढ़ती जा रही है, उन्होंने एक शब्द का इस्तेमाल किया कि राक्षसी प्रवृत्ति वाले लोगों का, मना उन्होंने एक चीज़ का साफ संदेश दिया है कि ऐसे मानसिकता वाले लोगों के प्रति केंद्र सरकार तो सख्त रहेगी, साथ ही उन्होंने अपील किया कि राज्य सरकारें भी सख्त हो और साथ ही समाज को भी इसमें आगे आने का उन्होंने आह्वान किया है।
बिल्कुल। जनरल मेस्टन, आज का संबोधन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, जिसमें हर वो मुद्दा जिस पर देश के प्रधानमंत्री को सुनना चाहता था देश का आम नागरिक, उस पर प्रधानमंत्री ने बेबाकी से अपनी बात रखी और खासतौर से चुनौतियों का जिक्र करते हुए जिस तरीके से उनकी तरफ से ये रेखांकित किया गया कि चुनौतियां जितनी भीतर हैं उतनी बाहर भी।
और बिल्कुल उन्होंने चुनौतियों का किया, लेकिन मैं आज के जो प्रधानमंत्री का स्पीच है उसमें दो चीज़ें जो उभर के आती हैं। पहला, उन्होंने शुरू किया 40 करोड़ इंडियन एक थे आज़ादी के लिए, हमने लड़ाई जीती और 1857 से वो बढ़ती गई। उसके बाद जो विकसित भारत है 2047 के लिए, उसमें 140 करोड़ इंडियन को एकजुट होना पड़ेगा। पहले यूनिटी थी, आज भी यूनिटी होनी चाहिए। तो वो देश में एक सबसे बड़ा मैसेज है कि सब में इररिस्पेक्टिव ऑफ कास्ट, धर्म वगैरह कुछ भी, सब में एकता होनी चाहिए, तभी एक जो एकता का।
एकता का संदेश।
दूसरा उन, उन्होंने ये बोला था कि 2047 विकसित भारत के लिए ज़रूरी है कि लोगों से एक पूछा जाए कि वो चाहते क्या हैं 2047 में।
हम्म
तो उन्होंने लोगों से सुझाव लिए जिसके बारे में उन्होंने वर्णन किया कि स्पेस में हमारा स्पेस स्टेशन होना चाहिए वगैरह वगैरह, हमने सुना है।
बिल्कुल अनगिनत सुझाव आए वो कह रहे थे। हाँ,
हाँ, और जो आपने सवाल उठाया है कि ये जो चिंताएं हैं, ये भारी एक्सटर्नल चैलेंजेस, वो साफ जाहिर हैं। एक्सटर्नल चैलेंजेस के अलावा इंटरनल चैलेंजेस है। आज कश्मीर में फिर चाहे वो साउथ कश्मीर हो या नॉर्थ कश्मीर है, जो पीर पंजाल के दोनों तरफ, वहाँ थोड़ा फिर से आतंकवाद बढ़ रहा है। तो ये भी एक गंभीर विषय है। और इसमें यह भी बोला कि भारत युद्ध नहीं चाहता है क्योंकि हमारा देश तो बुद्ध का देश है, लेकिन अगर लड़ाई का चांसेस हो तो हमें फिर करना पड़ेगा।
बुद्ध का है।
तो ये मेरे ख्याल बड़े मैसेज थे।
एडमिरल घोरमड़े,
मैं तो यही कहूँगा कि ये वाला ये प्रधानमंत्री जी ने बहुत ही सही तरीके से बताया कि जय जवान, क्योंकि सुरक्षा को बहुत बहुत महत्व देना है, जय किसान, कृषि को और महत्व देना है क्योंकि हमारे जो फार्मर्स हैं उनके बहुत ही बढ़ावा देना पड़ेगा क्योंकि वहाँ हमारी प्रगति होगी, और जय विज्ञान। तो मैं ये कहूँगा जय जवान, जय किसान और जय विज्ञान, इन तीनों पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लैंग्वेज, इस पर भी बहुत जोर दिया कि प्रधानमंत्री जी ने ये कहा कि हमारी अगर प्रगति होनी चाहिए तो पूरी तरह से, और उन्होंने अपने सभी सभी क्षेत्रों में बताया कि कहाँ कहाँ प्रगति हुई है, और उन्होंने यह भी कहा कि हम उपलब्धियों पर ज़्यादा गौर नहीं करेंगे, हम ये नहीं कहेंगे कि हमने आज तक क्या किया, हम आगे के पाँच वर्षों में और आगे के बीस पच्चीस वर्षों में क्या करेंगे उसके ऊपर जोर दिया। उनका ये कहना था कि अब इस अगले पाँच सालों में मैं तीन गुना तेज़ी से काम करूंगा और यह गति पूरे देश ने पकड़नी चाहिए, और इसके साथ हमारे लिए एकता की बहुत ज़रूरत है। हमने सब मिलजुल कर हमारे देश की प्रगति और विकसित भारत को साकार करने के लिए पूरा पूरा महत्व और जोर देना चाहिए, और इसके लिए बच्चे, बूढ़े, नारी शक्ति और इन सब पर उन्होंने बहुत ही सही तरीके से अमल देने के लिए ये प्रोत्साहन दिया और ये हमारे लिए प्रेरणा का स्रोत है कि ये भारत जो सोने की चिड़िया था अब आगे जाके भी पूरी तरह भरपूर बनेगा। चुनौतियां तो बहुत होंगी, लेकिन उन चुनौतियों का सामना करना हमें जानना है।
जी।
हम जानते हैं और हम इसको कर सकेंगे और ये सब मिलजुल के करेंगे और इसी के लिए हम देशवासियों को सभी को मिल के आगे बढ़ना है।
जी। बिल्कुल, वो कहा ना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कि चुनौती को चुनौती देना ये हिंदुस्तान की फितरत में है और ये हम करके दिखाएंगे और जो 2047 तक विकसित भारत का सपना है उसे साकार करेंगे।